देखो भाई, टेंथ क्लास का जो है ना POLYNOMIAL चैप्टर हम पढ़ रहे हैं, वो भी आर डी शर्मा के मैथ में से। और ये चैप्टर आपका आर डी शर्मा और N C E R T दोनों में सेकंड है भाई। और लास्ट टाइम हमने जो है ना एक्सरसाइज टू पॉइंट वन कंप्लीट हमने कर ली, और अब हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज टू पॉइंट टू। देखो जो टू पॉइंट वन है ना, उसमें हमने पढ़ा क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL के बारे में, और अब तुम पढ़ोगे क्यूबिक POLYNOMIAL में। क्यूबिक POLYNOMIAL में पहला क्वेश्चन तो यही है भाई कि क्यूबिक POLYNOMIAL क्या होता है। क्या होता है क्यूबिक POLYNOMIAL? जिसमें जो x है ना उसकी हाईएस्ट पावर थ्री हो, यानी वो ऐसा ऐसा होता है भाई, ए एक्स की power three plus b x square plus c x plus d। इसका नाम मेरा कौन है भाई? क्यूबिक POLYNOMIAL है। ठीक है, तो सीधी सी बात है, अब की बार जो है ना आपको जीरोज निकालने को नहीं कहोगा। जीरोज निकालने को क्यों नहीं कहोगा? क्योंकि अगर आपने किसी POLYNOMIAL के जीरोज बताने हो तो बेसिक तरीका क्या होता है, उसको लिखकर इक्वल टू जीरो और सोल्व कर दो। पर दिक्कत ये है क्यूबिक हमें सोल्व करनी नहीं आती, तो आपको कभी भी पेपर में जो है ना वो ये नहीं कहोगा कि कोई क्यूबिक POLYNOMIAL है और इसके जीरोज बताओ। जीरोज आपसे नहीं पूछेगा। क्यों? क्योंकि इक्वल टू जीरो पुट करने के बाद ये एक क्यूबिक इक्वेशन होगी और क्यूबिक इक्वेशन हमने सोल्व करनी नहीं आती। अब उसके बाद देखो इसके तीन जीरोज होंगे। तीन जीरोज क्यों होंगे? क्योंकि इसमें जो x है ना उसकी हाईएस्ट पावर कौन है? तीन है, तो इसके तीन जीरोज होंगे। उन तीन जीरोज के अंदर और x cube का कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट और x का कोफिशिएंट, इनके बीच एक रिलेशन होता है। जैसे आपका क्वाड्रेटिक में था वही इसमें भी है। मान लो वो जो तीन जीरोज है ना, एक मैंने मान लिया अल्फा है, एक मैंने बीटा और एक मैंने कौन मान लिया भाई, गामा मैंने मान लिया। मान लिया वो जो तीन जीरोज है वो आपके ये हैं, तो इनके बीच और इन कोफिशिएंट के बीच एक रिलेशन होता है। देखो क्या रिलेशन होता है, वो रिलेशन आपका ये होता है भाई, इन जीरोज का sum, sum of the zeros, वो is equal to होता है भाई minus coefficient of Coefficient of x square upon coefficient of x cube होता है भाई। उसके बाद इन जीरोज की प्रोडक्ट, पर जो प्रोडक्ट अब दो टाइप की है, एक तो दो दो की करके प्रोडक्ट सम, एक तीनों की प्रोडक्ट। एक तो दो दो की करो प्रोडक्ट और फिर सम करो, यानी इसकी इसकी प्रोडक्ट, इसकी इसकी प्रोडक्ट और इसकी और इसकी प्रोडक्ट का सम, वो कौन होगा मेरा भाई, यानी alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha, वो इक्वल टू होगा भाई x का कोफिशिएंट अपॉन एक्स क्यूब का कोफिशिएंट। तो वो कौन होगा भाई, कोफिशिएंट ऑफ x upon में कौन, कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब होता है। उसके बाद जो तीनों की प्रोडक्ट है, जो तीनों की कौन प्रोडक्ट यानी alpha into beta into gamma, वो is equal to होती है भाई minus constant term minus constant term divide में कौन, कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब होता है। तो कुछ खास है नहीं भाई। तो कोई क्यूबिक POLYNOMIAL है जिसमें जब x उसके हाईएस्ट पावर कौन होगी तीन, तो उसके तीन जीरोज होंगे। उन तीन जीरोज के बीच और इन कोफिशिएंटा के बीच एक रिलेशन होता है। और वो क्या रिलेशन होता है, तीनों जीरोज का sum equal to minus b upon a, दो दो के करके ना मल्टीप्लाई और वो सम सी अपॉन ए, और तीनों की प्रोडक्ट डी अपॉन ए, और भी माइनस का डी अपॉन ए। याद करना बिल्कुल आसान है, माइनस प्लस माइनस, एक बार तो माइनस बी अपॉन ए, फिर सी अपॉन ए, फिर माइनस डी अपॉन ए होगा। क्वेश्चन देखो इसके ऊपर, जैसे आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ही है, तो फर्स्ट में क्या हुआ है, कोई क्यूबिक POLYNOMIAL दिया हुआ है एफ एक्स इक्वल टू, जैसे इसका पहला पार्ट है भाई, कोई कौन है मेरा, बल्कि मैं आपको सेकंड करवा दूं फिर फर्स्ट आपने करना है। तो सेकंड में जो है ना, कोई क्यूबिक POLYNOMIAL है जी एक्स इक्वल टू कौन है भाई, एक्स की पावर थ्री माइनस चार एक्स स्क्वेयर प्लस पांच एक्स माइनस का दो है भाई, और इसके तीन जीरोज गिवन है। इसके क्या भाई तीन जीरोज हैं, टू वन और वन, टू वन और वन। इसमें आपको दो काम करने हैं। दो काम कौन से, एक तो आपने ये वेरीफाई करना है कि जो तीन नंबर है ना, ये तीन नंबर इसके जीरोज हैं कि नहीं।
फिर अगर जीरोज हो तो आपने ये वेरिफिकेशन भी करनी है भाई। तो आप कैसे चेक करोगे कि कोई नंबर किसी POLYNOMIAL का जीरोज है कि नहीं, कैसे चेक करते हैं? वो नंबर जहां भी x है वहां पुट करो, अगर इक्वल टू जीरो बन जाए तो जीरो जो होगा, वरना जीरो नहीं होगा। तो करो चेक भाई, तो पुट x equal to, पहले टू को ही करो चेक, तो जहां भी x है वहां टू लिखो, तो g two is equal to लिखो जहां पर भी x है वहां टू, तो टू की पावर थ्री एट, टू का square four, four into four sixteen बनेगा, और five into two ten minus का टू करना एक बार, दस और आठ अठारह, ये माइनस के अठारह, तो प्लस अठारह माइनस में अठारह जीरो आ गया ना। तो therefore x equal to two is the, कौन होगा मेरा ये भाई, जीरोज होगा। चलो मैं एक और चेक कर दूं, ये वन, तो put x equal to one करना, जहां भी x है वहां पर वन पुट, तो ये आपका बनेगा भाई जी वन इक्वल टू क्या हुआ, वन की पावर थ्री वन, वन का स्क्वायर तो वन ही होगा, इंटू में फोर तो फोर आ गया, plus five into one five बनेगा, और माइनस में ये टू भाई, करना एक बार, पांच एक छः, ये माइनस का छः, तो कौन आ गया, जीरो आ गया ना, यानी x equal to one भी मेरे कौन होंगे, जीरोज होंगे। तो therefore x equal to one is the is the zeros, ये भी मेरे कौन होंगे, जीरोज होंगे। कभी भी आपको जो है ना जीरोज निकालने को नहीं कहोगा, जब भी क्यूबिक दी होगी ना तो जीरोज आप तो पूछेगा ना, क्योंकि जब आप उसको सोल्व करोगे तो एक क्यूबिक इक्वेशन होगी और वो हमें सोल्व करनी नहीं आती। आपको जीरोज दिए मिलेंगे और आपने वो चेक करना है कि वो जीरोज हैं कि नहीं। और कैसे चेक करोगे, जहां पर भी x है वहां पर वो नंबर करो पुट, अगर इक्वल टू जीरो आ जाए तो जीरोज होगा, वरना वो नहीं होगा। तो ये जीरोज है मेरे। उसके बाद आपने ये वाली चीज वेरीफाई करनी है, करो वेरीफाई भाई, तो फोर या फिर टू वेरिफिकेशन भाई करना वेरीफाई। तो सबसे पहले तीनों का जो सम है ना इक्वल टू वो आना चाहिए, तो sum of the sum of the zeros भाई, सम ऑफ the zeros करना सम एक बार, तो two plus one plus one, two plus one plus one यानी आपका फोर बनेगा, तो इक्वल टू क्या होना चाहिए, तो इक्वल टू होना चाहिए minus coefficient of x square, coefficient of x square देखो माइनस का four upon coefficient of x cube, तो माइनस का फोर और एक माइनस ये रही तो प्लस का फोर अपॉन में वन, तो देखो फोर ही आ गया, यानी वही आ गया ना, मिलेगा तो चाहे ना भी मिला आपने लिखना वही है, minus coefficient of x square upon में कौन, कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब। उसके बाद दो दो की करकन है प्रोडक्ट और उसका क्या करना है आपने, सम करना है, और वो इक्वल टू ये होना चाहिए। और इस बात को लिखोगे कैसे, ऐसे लिखोगे sum of the sum of the product sum of the product sum of the product of its zeros of its zeros sum of the product of its zeros taken to taken to taken to at a time भाई, taken to at a time, यानी दो दो की करके प्रोडक्ट उनका सम करना है, तो इक्वल टू ये होना चाहिए ये बीच वाला। तो करना एक बार दो दो की करो एक बार प्रोडक्ट, यानी पहले इसकी इसकी मल्टीप्लाई टू प्लस फिर सेकंड की और थर्ड की मल्टीप्लाई वन, फिर प्लस फर्स्ट की थर्ड के मल्टीप्लाई टू भाई, यानी आपकी बनेगी फाइव हो गई। और इक्वल टू देखो ये होना चाहिए कोफिशिएंट ऑफ एक्स पांच डिवाइड में कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब एक और पांच बटा एक देखो पांच है, यानी वही आ गया ना, इक्वल टू कौन, कोफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन में कौन, कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब। उसके बाद तीनों की प्रोडक्ट, तो product of the root, product of the root भाई, तो करना एक बार प्रोडक्ट तीनों की, तो two into one into one, two into one into one यानी टू, और is equal to देखो ये आनी चाहिए माइनस कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट है माइनस का टू और एक या माइनस, तो प्लस का टू अपॉन वन, तो टू आ गया यानी इक्वल टू आ गया ना वो, यानी इक्वल टू कौन, माइनस कॉन्स्टेंट अपॉन में कौन, कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब। तो कुछ खास है नहीं भाई, कोई क्यूबिक POLYNOMIAL था, पहले तो हमने चेक करना था ये जीरोज हैं कि नहीं, तो चेक करना हमने आता है, उसके बाद ये वेरिफिकेशन करनी है।
अब इसके बाद देखो भाई, देखो कल हमने जो है ना एक चीज पढ़ी थी, अगर आपने क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL बताना हो तो आपको दो चीज चाहिएंगी, एक तो उसके जीरोज का सम और एक उसके जीरोज की प्रोडक्ट। तो आप क्या बता पाओगे, क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL आप बता पाओगे। ऐसे ही अगर आपने कोई क्यूबिक POLYNOMIAL बताना हो, अगर आपने जो है ना कोई क्यूबिक POLYNOMIAL बताना हो तो आपको तीन चीज चाहिएंगी। तीन चीज कौन कौन सी, एक तो उसके जीरोज का सम, एक दो दो की करके ना प्रोडक्ट उसका सम, और एक तीनों की प्रोडक्ट। अगर ये चीज मेरे पास है ना तो क्यूबिक POLYNOMIAL मेरा कौन होगा, तो देखो मेरा वो ये बनेगा k into x cube minus zeros का सम यानी alpha plus beta plus gamma into x square, फिर प्लस दो दो की करकन प्रोडक्ट उनका सम, दो दो की करकन alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha into x, फिर माइनस तीनों की प्रोडक्ट यानी alpha into beta into gamma, ये बनेगा भाई, और बाहर के लिखोगे। यानी अगर आपने क्यूबिक POLYNOMIAL बताना है ना, अगर आपने क्यूबिक POLYNOMIAL बताना हो तो आपको तीन चीज चाहिएंगी, एक तो उसके जीरोज का सम, एक उसके जीरोज में दो दो के करके मल्टीप्लाई उसका सम, एक तीनों की मल्टीप्लाई। तो ये होगा फिर फॉर्मूला। पढ़ना क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू में क्या लिखा हुआ है, find a cubic polynomial, find a find a cubic polynomial with the sum with the sum with the sum, फिर कोमा लगा के sum of the sum of the product sum of the product of its zeros of its zeros of its zeros taken to taken to at a time at a time and product of and product of its zeros and product of Its zeros as वो मेरी भाई three minus one and minus का थ्री रिस्पेक्टिवली भाई। कहो के है कोई क्यूबिक POLYNOMIAL है और वो आपने बताना है, और साथ में लिखा हुआ है उसके जीरोज का सम तो कौन है तीन, उसके जीरोज में दो दो की करकन है प्रोडक्ट, और फिर अगर आप सम करोगे तो वो माइनस वन, और तीनों की प्रोडक्ट नहीं माइनस वन और तीनों की प्रोडक्ट माइनस का तीन को साथ में लिखा हुआ रिस्पेक्टिव। रिस्पेक्टिव मतलब पहली चीज पहले के साथ, दूसरी चीज दूसरे के साथ और तीसरी चीज तीसरे के साथ। और आपने क्या बताना है वो क्यूबिक POLYNOMIAL. अब जिसको फॉर्मूला पता है उसके लिए बिल्कुल आसान है। तो फॉर्मूला हमने क्या पढ़ लिया भाई, तो वो जो क्यूबिक POLYNOMIAL है वो कौन होगा मेरा, तो मेरा बनेगा k into, तो वो जो क्यूबिक POLYNOMIAL है वो क्या होगा k into x cube minus zeros का सम वो मेरा तीन है भाई, एक्स स्क्वायर फिर प्लस दो दो की करकन प्रोडक्ट उसका सम माइनस वन है, कौन है वो माइनस वन इंटू एक्स, फिर फिर माइनस है ना, फिर फिर कौन है माइनस, और तीनों की प्रोडक्ट कौन है माइनस का तीन, तो मेरा देखो ये बनेगा वो। तो लिख दोगे इज, यहां से इसको हटा गए ना फाइंड को, तो एक क्यूबिक POLYNOMIAL तो वो कौन होगा वो मेरा देखो ये बनेगा। चलो तुम ना आज जो है ना पहले दो ही करने हैं भाई, बाकी फिर कल करेंगे।